Hello students, welcome back to the amazing platform of NCERT Wallah। और आज हम आपका ये chapter reproduction organism खत्म करने वाले हैं। So that this is your last lecture for the chapter और ये है हमारा lecture नंबर फोर। और जैसा मैंने आपको कल के lecture में बताया था बच्चों कि ये लास्ट ऐसा पोर्शन आप पढ़ रहे हो जो डिलीटेड है। अब इसके बाद हम वही पोर्शन कवर करेंगे पहले जो आपके सिलेबस में है। तो प्लीज कमेंट करना बंद कर दो, तुम्हारी फरमाइश सुन ली गई है, है ना, कितनी और सुनाओगे। ओके, सो स्टार्ट करते हैं बेटा। यस, वन मोर थिंग, हमेशा आपको रिवाइज करके आना है। मैम ने कहा है अगर रिवाइज नहीं किया है तो फटाफट कॉपी uh, खोल लो और मैम आपको थोड़ा सा रिवाइज कराती है बेटा। कल हमने पढ़ा था सेक्सुअल Reproduction के बारे में। सेक्सुअल Reproduction डिफरेंस कैसे, डिफरेंट कैसे है सेक्सुअल से, क्योंकि सेक्सुअल में बेटा गेमीट का बनना is must, the fertilization भी प्रेजेंट होती है, Fertilization कह लो, सिंगेमी कह लो, ये कॉम्प्लेक्स process होता है, इतना ईजी नहीं होता। गेमीट बनने की बात कर रहे हैं तो कौन सा डिवीजन होगा? Yes, the meiosis is present, है ना। यस, और मैंने ये भी बताया था बेटा, ऐसा नहीं है कि सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग Organism में माइटोसिस नहीं होती है बेटा, हम भी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन रिप्रोड्यूसिंग वाले Organism है, बट हम इतने बड़े जो बने हैं from the single cell zygote, वो माइटोसिस से ही बने हैं। वेरिएशंस हमारे में मिलता है, that is why हमारे में क्लोन्स वर्ड का इस्तेमाल नहीं करते हैं, क्योंकि क्लोन्स वैसे होते हैं जहां पर जेनेटिकली और मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर इंडिविजुअल्स हो। हमारे में वेरिएशन मिलता है because of the so called meiosis, तो हम जेनेटिकली और मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर नहीं होते। आप खुद देख लो अपने आसपास सारे इंसान दिखाई दे रहे होंगे आपको, बट क्या वो क्लोन्स हैं? नहीं, वो क्लोन्स नहीं है। और एक बात बताई थी बेटा, सेक्सुअल Reproduction में जनरली दो पेरेंट्स इन्वॉल्व होते हैं, जैसे हमारा ही देख लो एग्जाम्पल, एक मेल पेरेंट है और एक फीमेल पेरेंट है, है ना। बट हमेशा हो ये जरूरी नहीं है, है ना। हमने मोनोशियस कंडीशन के बारे में पढ़ी थी, उसमें पेरेंट तो एक ही था, है ना। तो not always, कभी कभार यूनी पेरेंट भी हो सकते हैं, एक पेरेंट भी हो सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हमने बात की थी इवेंट्स की। इवेंट्स बेटा सारे सेक्सुअल रिप्रोड्यूसिंग Organism में सेम और उसी सीक्वेंस में चलते हैं। सबसे पहला होता है प्री Fertilization, उसके बाद Fertilization एंड उसके बाद Post Fertiization. प्री Fertilisation में हमने पिछले lecture में कवर कर लिया है, जिसमें हमने बात की थी बेटा गेमेटोजेनेसिस की, जैसे गेमीट कैसे बनते हैं, कितने प्रकार के गेमीट्स हो सकते हैं, कितने प्रकार के सेक्स ऑर्गन्स, जिसको हमने डिस्कस किया था सेक्सुअलिटी में, वही डिस्कस किया था बेटा जो हमारी NCERT में है और जो प्लांट से रिलेटेड है, क्योंकि मैं आपको botany का सेक्शन पढ़ा रही हूँ, ठीक है। उसके बाद हमने बात की थी बेटा गेमीट ट्रांसफर कैसे होता है, because जब तक बेटा गेमीट का ट्रांसफर नहीं होगा तब तक Fertilization नहीं हो सकती है। Am I right? Yes.
एंड गेमीट ट्रांसफर बहुत इजी था बेटा, जो प्लांट्स पानी में है, ठीक है, तुम्हारे एल्गी हो गया, ब्रायोफाइट्स हो गया, टेरिडो को भी जरूरत पड़ती है पानी की, इलेवेंथ क्लास में पढ़ा होगा। क्यों? क्योंकि एल्गी, ब्रायो, टेरिडो में गैमीट्स मोटाइल होते हैं। जहां पे भी बेटा गैमीट्स मोटाइल होंगे पानी की मदद लगेगी उनके चलने में, ठीक है, that means पानी मदद कराता है गैमीट्स का ट्रांसफर होने में। जहां पर अगर गैमीट्स मोटाइल नहीं है, कहां नहीं है, सीड बियरिंग प्लांट्स में, और सीड बियरिंग प्लांट्स कौन होता है, जिम्नो एंड एंजियो, वहां पर आपको मदद लगती है पॉलन ग्रेन्स की। बट पॉलन ग्रेन्स के अंदर मेल गैमीट है, अब पॉलन ग्रेन्स को उड़ाना पड़ेगा, उड़ाने के लिए जो मेथड लगता है बेटा पॉलिनेशन, जिसका डिटेल वर्जन आप पढ़ने वाले हो नेक्स्ट chapter में, that is sexual reproduction flowering plants. तो हो गया फटाफट रिवाइज, ठीक है। आप monoecious condition, bisexual condition, dioecious condition दोबारा से डिटेल में पढ़ोगे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन फ्लावरिंग प्लांट्स में, तो टेंशन मत लेना, ठीक है। अगर थोड़ी बहुत कंफ्यूजन है, होनी नहीं चाहिए, अगर है भी तो बेटा वो भी दूर हो जाएगी, टेंशन नहीं लेना, ठीक है। वाई टू फियर व्हेन आप एसोसिएटेड हो PW से, यस। तो स्टार्ट करते हैं बेटा आज का अपना कार्यक्रम, और इस कार्यक्रम में हमें क्या पढ़ना है, अ, दो इवेंट्स जो रह गए हैं, बहुत छोटे-छोटे इवेंट्स हैं। एक आपको दिखाई दे रहा होगा बेटा Fertilization का topic which we have to cover, and दूसरा है बेटा Post Fertilisation Events। यही दो इवेंट्स आज हम करेंगे, NCERT को साथ ही साथ रीडिंग लगा के इसकी समाप्ति वहीं कर देंगे, ठीक है। आओ let's get started. And one more thing, you are getting the practice sheet वाले questions, do solve it because that practice sheet is going to include the NCERT back exercises. Ma'am ने प्रॉमिस किया था, मैम आपको प्रोवाइड कर रही है, आपको बस जा करके वो प्रैक्टिस शीट्स देखने होंगे और चीटिंग नहीं करनी है, सॉल्यूशन मिलता है चीटिंग करने के लिए नहीं, मैच करने के लिए आंसर्स को। ओके, स्टार्ट करते हैं बेटा। सबसे पहला इवेंट आज का, आज का इवेंट, क्योंकि Fertilization से पहले एक इवेंट हो चुका है, that is प्री Fertilization. आज का इस lecture का सबसे पहला इवेंट जो हम डिस्कस करने वाले हैं, that is Fertilization. If I go by the NCERT बेटा, NCERT हमारी सब कुछ है, ठीक है, NCERT हमारी माता है, यस, और हमको उसी से सब कुछ पढ़ना है। सो, उसमें लिखा हुआ है बेटा, इसको सबसे वाइटल इवेंट कहा गया है, बिकॉज सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में बेटा गैमीट्स को फ्यूज कराना पड़ेगा तभी तो बनेगा zygote, है ना। So that is why it is said to be vital event, very important. Vital means very important event. और Fertilization होता क्या है तो उसको डिफाइन कैसे करेंगे? अच्छा, मैंने देखा बच्चे कहते हैं मैम डिफाइन करवाया करो। बेटा मैं डेफिनेशन ही लिखवाती हूँ तुम लोग को, इसीलिए आज मैम ने क्या किया है, डेफिनेशन ऐसे लिख दिया है। बेटा कोई भी चीज हो आपको डेफिनेशन लिखवाई जाती है। अच्छा बच्चों को ऐसा लगता है पैराग्राफ में लिखोगे, बड़ा बड़ा लिखोगे तभी एग्जामिनर आपको मार्क्स देगा, नहीं, टू दी पॉइंट लिखोगे तो एग्जामिनर आपको मार्क्स देगा, ठीक है। एग्जामिनर को सही आंसर से मतलब है, ठीक है। ओके, डेफिनेशन क्या होता है बेटा? डेफिनेशन Fertilization का होता है फ्यूजन ऑफ।
male and female gametes, और इसी फ्यूजन से बनता है बेटा zygote. ठीक है, सो Fertilization किसको बोलते हैं? Fusion of male and female gametes को। अब you will study two types of fertilization. ठीक है, कौन कौन सा दो टाइप ऑफ Fertilization होता है बेटा? एक होता है external fertilization, external fertilization, and दूसरा होता है बेटा इंटरनल Fertilization. क्या होता है? इंटरनल Fertilization. अच्छा, कुछ बच्चे राइटिंग की बहुत तारीफ करते हैं, उनको बहुत तहे दिल से शुक्रिया। यस, तो one is internal and one is external fertilization. बेटा biology ना बड़ी इजी है, क्या है इसमें? इसमें आपको कोई न्यूमेरिकल सॉल्व तो करना नहीं है, है ना? तो बड़ा इजी है, नाम में ही मतलब छुपा है, और यहाँ पे भी आप नाम देख करके मतलब बता सकते हो। Fertilization का मतलब होता है फ्यूजन गैमीट्स का, एक्सटर्नल का मतलब अगर फ्यूजन शरीर के बाहर हो रहा हो, इंटरनल मतलब अंदर, अगर शरीर के अंदर फ्यूजन होगा तो हम उसको बोलेंगे इंटरनल। जैसे हमारे में ह्यूमंस में, ह्यूमंस में किस प्रकार का Fertilization होता है बेटा? अंदर, इंटरनल। बेबी भी इंटरनली डेवलप होता है, Fertilization भी इंटरनल होता है, है ना। लेकिन मैं अगर एल्गी की बात करूँ, एल्गी पानी में रह रहे हैं, है ना। फिशेस, आपने एनिमल्स किंगडम में पढ़ा होगा, फिशेस, एम्फीबियंस, उनका Fertilization कैसे हो रहा है बेटा? बाहर, वाटर बॉडी में, है ना। तो हम इसको डिफाइन करते हैं बेटा। डिफाइन कैसे करेंगे? देखो बेटा डिफाइन कर रहे हैं, ठीक है। यस, एक्सटर्नल Fertilization मतलब fusion of gametes, fusion of gametes take place, take place outside the body, outside the body. ठीक है, यहां पर क्या लिखोगे? यहां पर लिखोगे बेटा fusion of gametes, fusion of gametes take place, take place inside body, inside body. ठीक है, अगर मैं आपसे पूछूँ एग्जाम्पल्स बता दो, तो एग्जाम्पल्स वैसे आपको बहुत सारे पता होंगे, बट हम किसका एग्जाम्पल लेने वाले हैं बच्चों? हम एग्जाम्पल लेंगे जो हमारे सिलेबस में है, ठीक है, मतलब और वो भी botany रिलेटेड एग्जाम्पल लेंगे। जैसे इंटरनल में अगर मैं प्लांट्स में पूछूं तो ब्रायो, टेरिडो, जिम्नो, एनजीओ सारे के सारे क्या आ जाएंगे बेटा इसके examples. Yes, it's right. Bryophytes याद आ नहीं रहा होगा, वैसे इलेवेंथ में सब कुछ पढ़ा हुआ है बेटा। Bryophytes, pteridophytes, pteridophytes, gymnosperm, एंजियोस्पर्म। एंजियोस्पर्म का डिटेल पढ़ लोगे बेटा आप नेक्स्ट चैप्टर में। नेक्स्ट चैप्टर में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो पढ़ने वाले हो ना, वो पर्टिकुलरली एंजियोस्पर्म का ही पढ़ने वाले हो। थोड़ा सा रिवाइज करा देती हूँ, क्लास इलेवेंथ में आपने पढ़ा होगा ब्रायो, टेरिडो, जिम्नो और एंजियो में, इनमें बेटा zygote कहाँ पर बनता है, फ्यूजन कहाँ पर होता है, फीमेल गेमिटोफाइट के अंदर। और अगर फीमेल के अंदर हो गया बेटा फ्यूजन, तो इसीलिए हम इसको किसका एग्जाम्पल बोल देते हैं, इंटरनल Fertilization का, है ना। और यहाँ पर एग्जाम्पल्स लिखोगे मोस्ट ऑफ द एल्गी। क्या लिखोगे बेटा, मोस्ट ऑफ द एल्गी। अच्छा, आप सोच रहे होगे कि why I am not writing all algae, है ना। एनीवन कैन सोच, मतलब आप सोच सकते हो why I am not writing all of the algae. Yes, why? क्योंकि बेटा इसका एक एक्सेप्शन है। एक एक्सेप्शन मैं आपको बता रही हूँ, एंड एक्सेप्शन इज स्पाइरोगाइरा। क्या एक्सेप्शन है? स्पाइरोगाइरा। बेटा स्पाइरोगाइरा में ना इंटरनल Fertilization चलती है। क्या चलती है? इंटरनल Fertilization, ठीक है। तो अगर आपसे कोई पूछे कि सारे के सारे एल्गी आपको इस तरीके का Fertilization शो करते हैं, ना बाबा ना, ठीक है। हमारी NCERT भी मोस्ट ऑफ द एल्गी लिखती है और हमारी NCERT भी मेजॉरिटी ऑफ एल्गी लिखती है। इसके साथ बेटा फिशेज और एम्फीबियंस भी लिखती है, बट वो जूलॉजी में पढ़ते हैं, इसलिए मैं अब एग्जाम्पल नहीं लिखवा रही हूँ। I am only concern with examples of plants, okay. अब हम थोड़ा सा, अ, एक्सटर्नल का फायदा और नुकसान देख लेते हैं। क्या फायदा है बेटा एक्सटर्नल का? देखो एक्सटर्नल में होता क्या है बेटा, एक्सटर्नल में प्रॉब्लम क्या आती है, एक्सटर्नल के रिस्पेक्ट में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो एक्सटर्नल प्रॉब्लम ये है कि जो zygote बन रहा है बेटा वो शरीर के बाहर बन रहा है। देखो अगर इंटरनल होती है ना तो मदर बॉडी के अंदर बनता है और मदर बॉडी फिर उसकी प्रॉपर केयर करती है, उसको प्रोटेक्ट करके रख सकती है बिकॉज वो एक्सपोज नहीं है एनवायरनमेंट में। लेकिन आप खुद सोचो बेटा, मछलियों में, एम्फीबियंस में अगर बॉडी के बाहर बन रहा है zygote, अगर बेटा बाहर बना तो zygote ही तो आगे जाकर बच्चा डेवलप करेगा, है ना। दैट मीन्स बच्चा भी तो बाहर ही बन रहा है। अब मान लो मछली है, मछली ने zygote बाहर बनाया है ना, तो zygote का डेवलपमेंट भी बाहर ही चल रहा है, ऑफस्प्रिंग भी बाहर ही बनेगा। तो सोचो छोटी मछली बनने लगी, पता चला बनते बनते कोई शार्क आई उसको खा ली। तो इसका एक डिसएडवांटेज है। डिसएडवांटेज ये है क्योंकि zygote बाहर बन रहा है, ऑफस्प्रिंग का डेवलपमेंट भी आउटसाइड द बॉडी चल रहा है, तो कोई इसको प्रोटेक्शन नहीं मिल पाती and they are prone to predators, ठीक है, they are vulnerable to the predators, predators इनको खा जाते हैं। दूसरी बात मान लो बच्चों, एक मेल मछली है, एक फीमेल मछली है। अब आपको पता है, जैसे एल्गीज का भी एग्जाम्पल ले सकते हो, एल्गी में कुछ कुछ ऐसा भी होता है कि जहां पर फीमेल नॉन मोटाइल्स होती हैं, मतलब फीमेल गैमीट नहीं चल फिर सकती, फीमेल एक जगह बैठी हुई है। अब मेल चल फिर सकता है, तो मेल जाएगा फीमेल के पास, है ना। लेकिन बेटा अब गैमीट्स हो सकता है टारगेट लोकेशन तक ना पहुँचे, हो सकता है बह जाएँ, इधर उधर चले जाएँ। इस लॉस को कैसे कंपेंसेट किया जाए? तो कल भी हमने इससे रिलेटेड एक चीज पढ़ी थी, इस लॉस को कंपेंसेट करने के लिए हमेशा मेल गैमीट्स का नंबर ज्यादा होता है। तो एक्सटर्नल Fertilization में क्या होता है बेटा, male gametes are released, are released more in number. Why? To enhance, to enhance the chance of syngamy कह सकते हो बेटा, या Fertilization कह सकते हो। आपके लेवल पर बेटा botany के रिस्पेक्ट में दोनों सेम बातें, थोड़ा बहुत डिफरेंस होता है बट वो आपको हायर क्लासेस में पढ़ने को मिलेगा, यहाँ पे जरूरत नहीं। NCERT ने लिखा हुआ है कि इन दोनों को हम सेम जगह पर इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। और क्या बेटा है इसका डिसएडवांटेज क्या बताया? Only disadvantage is that, only disadvantage is that offsprings जो बन रहे हैं, ऑफस्प्रिंग्स आर प्रोन टू किसके बेटा? They are prone to predators. Predator कौन होते हैं बेटा? जो प्रे को खा जाते हैं, वो उनको खा जाएँगे, ठीक, ठीक है। और क्योंकि बेटा इसमें ना इंटरनल नहीं चल रहा, बाहर चल रहा है सब कुछ, इन्वायरमेंट में, इन्वायरमेंट कुछ भी हो सकता है ना। तो मेल और फीमेल गैमीट्स का रिलीज होना, सिंक्रनी होनी चाहिए, सिंक्रनाइज मतलब साथ साथ में इवेंट ये होना चाहिए, अदरवाइज, अ, जो चांसेस हैं वो डिक्रीज हो सकते हैं Fertilization के, है ना। तो हम लिखेंगे there should be a great synchrony, there should be a great synchrony. कहते हैं ना बेटा जब डांस करते हैं तो अगर किसी का डांस में स्टेप इधर जा रहा है हाथ का तो इधर ही जाना चाहिए। पता चला कि जब आप डांस करते हो, जैसे पर्टिकुलरली जब ग्रुप डांस होता है तो आपको तभी मजा आता है बेटा जब सिंक्रनी हो। सिंक्रनी मतलब एक साथ, ए, अगर सबका हाथ ऐसे जा रहा है, मूवमेंट शुड बी सिंक्रोनाइज्ड, है ना, अदरवाइज तुम्हें अच्छा नहीं लगता। तो सिंक्रनी का मतलब आई गेस तुम रिलेट कर पा रहे हो, एक जैसा एक साथ, ठीक है। So there should be a great synchrony between sexes, male and female, so that proper chance बन सके Fertilization का, है ना। तो ये हमारे पॉइंट्स हैं with respect to the, uh, external Fertilization. अगर आपको आए एग्जाम में, मैं साइड हो जाती हूँ, आप देख सकते हो, लिख सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो, तो फटाफट बेटा यही पॉइंट वाइज उठा करके लिख देना है। क्लियर है?
ओके, तो हमने बेटा एक्सटर्नल सारा का सारा पढ़ लिया है। नाउ लेट्स फोकस ऑन दी, एक second, now let's focus on the internal ones. Internal में वैसे हमने सारे एग्जांपल्स और ये तो लिख लिए हैं बच्चों। Now what we gonna write, we gonna write कुछ और पॉइंट्स जो हमारी NCERT बताती है। हमारी NCERT में लिखा हुआ है बेटा, क्यों अगर इंटरनल हो रही है, इंटरनल इसीलिए हो रही है बेटा क्योंकि फीमेल गैमीट जो एग होती है that is formed inside the body, ठीक है, वो बाहर रिलीज नहीं हो रही है बॉडी में, ठीक है। So the female gamete, female gamete जिसको हम क्या कहते हैं बेटा, egg is formed inside the body. अगर मैं बेटा एल्गी की बात करूं, ब्रायोफाइट्स की बात करूं और टेरिडोफाइट्स की बात करूं, तो इसमें जो मेल गैमीट्स होता है, male gametes are motile and जो फीमेल गैमीट्स होती है वो कैसी होती है बेटा, नॉन मोटाइल। आप खुद सोचो कौन किसके पास चल के जाएगा, कौन किसके पास चल के जाएगा, क्योंकि मेल मोटाइल है तो वो चल करके जाएगा फीमेल गैमीट के पास, ठीक है, और फीमेल गैमीट एक बॉडी के अंदर मौजूद है, तो जब मेल फीमेल के पास जाएगा तो Fertilization हो जाएगी। बट अगर मैं सीड वाले प्लांट्स की बात करूं, सीड बियरिंग प्लांट्स की बात करूं, कल भी बताया था बेटा, सीड बियरिंग प्लांट्स की बात करूं तो वो कौन है बेटा, जिम्नो, जिम्नो एंड एनजीओ। इसमें क्या होता है, both gametes are non motile, both gametes are non motile. तो कौन लेकर के जाता है फीमेल तक, बिकॉज फीमेल तो चलेगी नहीं बेटा, ठीक है, कौन अप्रोच करता है, मेल फीमेल को अप्रोच करता है, है ना। So male gametes are carried by pollen grains, किस process के थ्रू, पॉलिनेशन के थ्रू। ये डिटेल पढ़ोगे बेटा नेक्स्ट chapter में, इस chapter में नहीं, बस इतना समझना, पॉलिन ग्रेन्स के अंदर मेल गैमीट है, पॉलिन ग्रेन जब उड़ के जाएगा, चाहे उड़े या उसको कोई लेकर के जाए, ठीक है, मधुमक्खी मान लो लेकर के जा रही है, तो इस पॉलिनेशन के process के थ्रू चल तो खुद नहीं सकता, तो पॉलिनेशन की मदद लेगा और फीमेल तक पहुंच जाएगा। और फीमेल कहाँ बैठी है, अंदर बैठी है, इसीलिए सारे इंटरनल के अंदर आ रहे हैं। एक और पॉइंट है जो मैं लिखना चाहूंगी बेटा, एक और पॉइंट है जो मैं लिखना चाहूंगी जो NCERT लिखती है, वो ये है कि इंटरनल Fertilization में क्या होता है, इसमें भी male gametes are produced more in number, are produced more in number.
And there is significant reduction, significant reduction in number of female gametes. जैसे अगर बेटा मेल का ह्यूमन बीइंग का एग्जाम्पल ले लो, है ना, ह्यूमन बीइंग में इंटरनल Fertilization चलती है, है ना, बिल्कुल चलती है। आप देखो स्पर्म्स मिलियंस में प्रोड्यूस होते हैं, बट ओवा तो आपको पता ही है ना कितनी है, वेरी, uh, आप पढ़ोगे ह्यूमन Reproduction में तो मेल का नंबर इतना ज्यादा हो जाता है, फीमेल का नंबर बहुत कम होता है, just to enhance the chance of Fertilization। ठीक है, तो ये बात हो गई हमारी Fertilization की, types of Fertilization की। इसके अलावा NCERT हमारे कुछ ऐसे Organisms के बारे में बताती है जिसमें Fertilization नहीं होता, वो पार्थिनोजेनेसिस की मदद लेते हैं ऑफस्प्रिंग्स को डेवलप करने में। जैसे, आ, वैसे तो बर्ड्स का एग्जाम्पल लिखवाना नहीं चाहिए, but since NCERT is writing तो आप लिख लो। ठीक है, इस बर्ड का जिक्र है और किसका जिक्र है बेटा, हनी बी का। हनी बी, हनी बी वैसे एनिमल्स में आता है, बट आपको ये जेनेटिक्स में पढ़ना है, इसके पीछे का रीजन पढ़ना है, इसलिए आपको यहाँ लिखवा रहे हैं। इवन कुछ रोटिफर्स हैं और कुछ लिजर्ड्स हैं, इसमें बेटा Fertilization नहीं होती है, Fertilization does not take place. तो फिर बच्चे कैसे बनते हैं बेटा? ठीक है, offsprings are produced by parthenogenesis. Parthenogenesis बेटा, पार्थिनो का मतलब होता है वर्जिन, तो यहाँ पर वर्जिन वर्ड का इस्तेमाल क्यों हो रहा है? Because Fertilization is not taking place. और इसका डिटेल पढ़ोगे बेटा जेनेटिक्स में, जब आपको हनी बी का एग्जाम्पल लेकर बताया जाएगा। शायद थोड़ा बहुत आइडिया होगा बेटा, जो मेल हनी बी होता है जिसको हम ड्रोन कहते हैं, वो जो बना है ना बेटा मेल, वो बिना Fertilization के बना है, वो पार्थिनोजेनेसिस का रिजल्ट है। तो ऐसे भी कुछ Organisms हैं जिसमें आपको Fertilization नहीं देखने को मिलती है। ठीक है, सो यस, NCERT इसी के बारे में बताती है। तो आप इसका हम NCERT रीडिंग भी लगा लेते हैं। ठीक है, फटाफट रीडिंग करेंगे बेटा, एक आप NCERT खोल करके बैठ जाओ। So what is written, Fertilization को सबसे वाइटल इवेंट कहा गया है, लिख लिया ऑलरेडी हमने। ठीक है, परहैप्स ये क्या होता है, it is the fusion of gametes. कौन से? Male and female gametes. This process called syngamy. ठीक है, और इसी की वजह से क्या बनता है बेटा, डिप्लॉइड zygote डेफिनेटली बनेगा, क्योंकि देखो एक मेल गैमीट है और एक फीमेल गैमीट्स है। कल ही बताया था बेटा गैमीट्स हमेशा क्या होते हैं, हैप्लॉइड होते हैं, है ना। तो ये भी हैप्लॉइड, ये भी हैप्लॉइड, तो एन प्लस एन फ्यूज करेगा तो क्या बनेगा बेटा, zygote. तो zygote की प्लॉइडी क्या होगी बेटा, टू एन।
ठीक है, zygote की प्लॉइडी क्या होगी? 2n। इस process को हम और क्या बोल सकते हैं बेटा? Fertilization भी कहा जाता है। ठीक है, तो कुछ बच्चे डिफरेंस पूछते हैं, बेटा डिफरेंस आपके लेवल पे रिक्वायर्ड नहीं है। उसके बाद देखो क्या लिखा हुआ है, वैसे कभी कभार सिंगैमी और Fertilization को इंटरचेंज करके भी यूज किया जा सकता है। तुम चाहे सिंगैमी बोलो चाहे तुम Fertilization, both mean same at your level. Okay, next question है NCERT का, what would happen if syngamy does not occur? क्या होगा Fertilization नहीं होगी? कुछ नहीं होगा, हनी बी में थोड़ी होती Fertilization, बच्चा तो बन ही जाता है, मेल हनी बी तो बन ही जाते हैं। और इस process को क्या बोलते हैं? पार्थेनोजेनेसिस। तो वही लिखा हुआ है एग्जाम्पल में, रोटिफर्स, हनी बीज, कुछ लिजर्ड्स हैं और एक बर्ड का नाम दिया हुआ है। इसमें female gamete undergoes development to form new organism. ठीक है, जो फीमेल गैमीट होती है, जैसे हनी बी के रिस्पेक्ट में पढ़ोगे बेटा, ठीक है, हनी बी में फीमेल गैमीट का नंबर जो होता है 16 क्रोमोसोम होती है उनके पास। ठीक है, फीमेल ने गैमीट बना लिया और उस गैमीट के पास क्रोमोसोम नंबर कितना है? 16। डिटेल पढ़ाऊँगी जेनेटिक्स में। ये फीमेल गैमीट क्या करती है बेटा? Without any fertilization, without fertilization मतलब इनको कोई स्पर्म की मदद नहीं चाहिए, इनको कोई मेल गैमीट नहीं चाहिए Fertilization के लिए, ये सीधा का सीधा डेवलप कर जाती हैं, develops to form male honey bee. तो आप खुद देखो बेटा, ये जो मेल हनी बी बन रहा है इसमें कोई Fertilization हुई नहीं, तो इसी process को हम क्या बोलते हैं बेटा? इसी process को हम बोलते हैं पार्थेनोजेनेसिस, जो हमने लिख लिया है। उसके बाद देखो क्या लिखा हुआ है, सिंगेमी कहाँ होती है? ये तो डिपेंड करेगा Organism कैसा है। कुछ Organism में अंदर की तरफ होती है Fertilization, कुछ में बाहर की तरफ, इंटरनल एंड एक्सटर्नल। तो देखो लिखा हुआ है ज्यादातर एक्वेटिक Organism जिसमें एल्गी आ गया मेजोरिटी, क्योंकि एक्सेप्शंस होते हैं इसलिए सारे नहीं लिखे हुए, मेजोरिटी लिखा हुआ है। फिशेस और एम्फीबियंस सिंगैमी चलती है एक्सटर्नल मीडियम में, और एक्सटर्नल मीडियम क्या है बेटा? वाटर। ठीक है, तो आप लिख सकते हो outside the body of organism, जो हमने ऑलरेडी लिखा हुआ है। This type of gametic fusion is called external fertilization. जो Organisms बेटा एक्सटर्नल Fertilization एग्जिबिट करते हैं, they show a great synchrony between the sexes. ठीक है, ये भी लिख रखा है हमने, सिंक्रोनी क्यों चाहिए? Fertilization के चांस को बढ़ाने के लिए। आगे देखो क्या लिखा हुआ है, it releases large number of gametes into the surrounding medium in order to enhance the chance of syngamy. नहीं तो क्योंकि चांस फैक्टर है बेटा, ज्यादा तैनात कर दोगे मेल गैमीट, ज्यादा प्रोड्यूस होंगे, कोई ना कोई तो पहुँच जाएगा बेटा फीमेल के पास, ठीक है, और पहुँच के Fertilization करा देगा। उसके बाद this happens in the bony fishes and frogs, ये आपने इलेवेंथ में पढ़ा होगा, where a large number of offsprings are produced. ठीक है, लार्ज नंबर ऑफ ऑफस्प्रिंग्स क्यों बन रहे हैं बेटा?
आपको पता है ज्यादा नंबर ऑफ गैमीट्स रिलीज हो रहे हैं। A major disadvantage is that offsprings are extremely vulnerable to predators, क्योंकि इन एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में बन रहे हैं तो उनको किसी को खा जाने का डर लगा ही रहता है। यहाँ पर गैमीट्स ज्यादा रिलीज होते हैं, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, ठीक है, इसलिए ज्यादा नंबर ऑफ zygote बनेगा, ज्यादा नंबर ऑफ बच्चे आएंगे। हम उसमें इंटरनल में क्या बात करते हैं, मेल प्रेफरेबली ज्यादा बनता है, ठीक है। ओके, एक और पैराग्राफ है। मेनी टेरेस्ट्रियल Organisms, कौन कौन से आ गया बेटा, belonging to fungi, higher animals such as reptiles, birds, mammals, ये तुम्हारा जूलॉजी का एग्जाम्पल है। और मेजॉरिटी ऑफ प्लांट्स, हमने सारे प्लांट्स के एग्जाम्पल लिखे हुए हैं, bryophytes, pteridophyte, gymnosperm and angiosperm. Syngamy कहाँ चल रही है बेटा, इनसाइड। और जब इनसाइड चलती है इस process को क्या कहते हैं, इंटरनल Fertilization। इसमें क्या होता है बेटा, एग शरीर के अंदर बनता है, दैट इज वाई मेल जब वो शरीर के अंदर जाता है तो फ्यूजन भी अंदर ही होती है, ठीक है। इस Organisms में जो एग्जिबिट करते हैं internal Fertilization, male gamete motile होता है तो उसको पहुंचना पड़ेगा एग तक in order to fuse with it, ठीक है। In these even though the number of sperms produced is very large and there is significant reduction in the number of eggs. Human का एग्जाम्पल ले लो, ठीक है। ये मेल गैमीट मोटाइल कहां कहां, किसके लिए बात की है बेटा, एल्गी के लिए, ब्रायो के लिए और सिर्फ टेरिडो के लिए। जिम्नो और एनजीओ के लिए कहां बात की है, यहां पर देखो। इन सीड प्लांट, सीड में कौन आ गया बेटा, जिम्नो आ गया और एनजीओ आ गया। इसमें क्या हो रहा है, the non motile gametes are carried to female gamete. कौन कैरी करके ले जाता है, पॉलन ग्रेन। पॉलन ग्रेन जाता है स्टिग्मा के ऊपर बेटा, एक ट्यूब बनाता है। ये सब आप नेक्स्ट chapter में पढ़ने वाले हो, उस ट्यूब को बोलते हैं पॉलन ट्यूब्स, ठीक है। ओके, Fertilization हमने पढ़ लिया जो सबसे इंपॉर्टेंट इवेंट था। Fertilization के बाद हम चलेंगे बेटा Post Fertilization। इसका भी बेटा मैंने आपको बताया था ना, आप बहुत सारे बच्चे कह रहे थे मैम ये chapter क्यों पढ़ा रहे हो, क्योंकि बेटा थोड़ा मिसकंफ्यूजन था, थोड़ा प्लानर चेंज कर दिया गया है, रिवाइज कर दिया गया है। बट मैंने आपको कहा था ना बेटा इस chapter की नॉलेज वेस्ट नहीं जाएगी, बिल्कुल भी वेस्ट नहीं जाएगी, क्योंकि इसके नॉलेज को आप इस्तेमाल करोगे नेक्स्ट chapter में। इसमें भी बेटा इस इवेंट को आप पढ़ने वाले हो डिटेल में नेक्स्ट chapter में। इसमें तो सिर्फ बताया है, ठीक है, कि क्या क्या इवेंट आने वाला है। तो इसमें क्या क्या पढ़ने वाले हो बेटा, आप पढ़ोगे zygote के बारे में, ठीक है, आप पढ़ोगे एम्ब्रियो फॉर्मेशन के बारे में।
बेटा zygote सिंगैमी का रिजल्ट है, ठीक है, बट जब वो डेवलप करता है तो zygote बना कब है? Fertilization के बाद, तो डेवलपमेंट भी उसकी Post Fertiization में आएगी। पोस्ट का मतलब समझ रहे हो ना बेटा? पोस्ट का मतलब होता है बाद, Fertilization के बाद अब क्या इवेंट होने वाला है, ठीक है। प्री का मतलब था पहले, Fertilization के पहले क्या होने वाला है, ठीक है, और पोस्ट का मतलब Fertilization के बाद क्या होने। तो बाद क्या पढ़ेंगे? zygote का डेवलपमेंट, एम्ब्रियो का फॉर्मेशन, एम्ब्रियो फॉर्मेशन जिसको हम क्या बोलते हैं बेटा? Embryogenesis. NCERT में यही दो इवेंट डिटेल में लिखा हुआ है, ठीक है। और क्या क्या होता है बेटा? आ, यहाँ पर बहुत डिटेल में नहीं पढ़ाया गया, आप पढ़ोगे, ठीक है। ओवरी कन्वर्ट हो जाती है बेटा फ्रूट में, ओव्यूल कन्वर्ट हो जाता है सीड में, ओवरी की वॉल बनाती है बेटा फ्रूट की वॉल जिसको हम बोलते हैं पेरिकार्प, इलेवेंथ क्लास में पढ़ा होगा। और ओव्यूल की वॉल क्या बनाती है बेटा? सीड की वॉल। चना वगैरह में देखा होगा ना बेटा, एक पतली सी लेयर होती है सीड कोट। आम में देखा होगा बेटा, आम एक फ्रूट है तो छिलका उतारते हैं ना, वो फ्रूट की लेयर है, फ्रूट का वॉल है, तो उसको हम पेरिकार्प बोलते हैं। और कौन से इवेंट्स आते हैं बेटा? एंडोस्पर्म फॉर्मेशन। एंडोस्पर्म फॉर्मेशन ये भी Fertilization के बाद हो रहा है। ये जितने भी इवेंट्स यहाँ पर लिखे ना बेटा, every event is taking after fertilization, तब ये Post Fertiization का इवेंट है। ये ओवरी से लेकर के यहाँ तक ये सारा नेक्स्ट chapter में डिटेल में पढ़ाया गया, यहाँ पर नहीं। इस chapter में zygote का डेवलपमेंट, Embryogenesis समझाया गया है, तो वो पढ़ लेते हैं, ठीक है। आ जाओ, सबसे पहले आप हम पढ़ेंगे zygote. तो zygote बेटा जितने भी सेक्सुअल रिप्रोड्यूसिंग Organism है बनेगा ही बनेगा, इसलिए NCERT लिखती है यूनिवर्सल। किसके रिस्पेक्ट में? Universal in all sexually reproducing organism, क्योंकि फ्यूजन तो हो रहा है बेटा, ठीक है। उसके बाद डेवलपमेंट इसका किस पे डिपेंड करता है? zygote डेवलप कैसे हो रहा है, ठीक है, अंदर हो रहा है बॉडी के या बाहर हो रहा है, किस पे डिपेंड करता है बच्चा? ये डिपेंड करता है Organism पर। जैसे हम हैं तो हमारे में zygote अंदर बन रहा है तो Organism पे डिपेंड करता है। एंड दूसरा, किस एनवायरनमेंट में ये है।
ठीक है, फंजाई और एल्गी की बात करें हम तो बेटा ये लोअर Organisms हैं, ये बहुत एडवांस नहीं है, हमारे जैसे नहीं है। तो इनको जैसे हमें तो कोई भी कंडीशन दे दो बेटा, ठंड में भेज दो तो जैकेट से अपने आप को कवर करने लगते हैं, चार पाँच मोजे, जूते, बूट सब पहन के तैयार हो जाएँगे, मफलर, टोपीज लगा के, ग्लव्स। तो we will avoid unfavourable condition because we are a very advance Organisms, है ना। बट ये तो बेटा छोटे Organisms है ना, छोटे Organisms के लिए अनफेवरेबल कंडीशन बहुत जल्दी आ जाती है। अनफेवरेबल कंडीशन वो कोई भी कंडीशन बेटा जो हमारे लिए फेवरेबल नहीं है, ठीक है। अगर आप धूप में निकलते हो, आपको गर्मी लगने लग रही है काफी ज्यादा, तो आपके लिए वो अनफेवरेबल है। अनफेवरेबल वो कोई भी कंडीशन जो आपके लिए फेवरेबल नहीं है। तो फंजाई और एल्गी में जैसे ही अनफेवरेबल कंडीशन आती है ना, तो zygote क्या करता है, zygote develops a thick wall, a thick wall to prevent, to prevent from desiccation. Desiccation मतलब ड्राई होना एंड डैमेज। तो फटाफट ये अपने क्या बना लेगा, अपने तरफ, अपने अराउंड कवच बना लेगा, और कवच बनाने के बाद फंजाई और एल्गी को उस अनफेवरेबल कंडीशन से बचा लेगा। तो zygote develops a thick wall to prevent from desiccation and damage during which condition बेटा, ये हमेशा थोड़ी करके बैठा रहता है, ड्यूरिंग अनफेवरेबल कंडीशन। जब फेवरेबल कंडीशन आएगी तो वॉल वगैरह हट जाएगी, ठीक है। दैट मीन्स ये ऐसा क्यों करता है बेटा, ये अपने आप को छुपा सके, बचा सके। और जब ये वाली स्टेज आती है ना, तो हम इसको रेस्टिंग स्टेज कहते हैं। तो zygote अंडरगो विच स्टेज बेटा, zygote अंडरगो रेस्टिंग स्टेज, ठीक है। नेक्स्ट है बेटा, अगर कोई Organism हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल वाला है, पता है कौन सा Organism है, भूल चुके होगे बट कोई नहीं, एल्गी, इलेवेंथ क्लास में पढ़ा हुआ है। एल्गी का बेटा लाइफ साइकिल वाला पेज खोल के देखना, मैम ने कल भी बोला था देखने के लिए, पता नहीं आई गेस आपने देखा है या नहीं देखा है। और प्लीज मैम और टीचर की टीचर जो भी कहते बात माना करो बेटा, क्योंकि वो आपकी भलाई के लिए है ना। सो हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल का मतलब होता है अगर किसी लाइफ साइकिल, किसी Organism के लाइफ साइकिल में एक फेज कोई डोमिनेंट, अगर हैप्लॉइड फेज डोमिनेंट होता है तो हैप्लॉन्टिक बोलते हैं, डिप्लॉइड फेज डोमिनेंट होता है तो डिप्लॉन्टिक बोलते हैं। जैसे हम एक डिप्लॉन्टिक Organisms हैं, ठीक है। हमारे में हैप्लॉइड फेज तभी आता है जब गैमीट बनता है, ओवा या स्पर्म बने, otherwise rest everything is diploid. Algae में मेजॉरिटी फेज हैप्लॉइड, हैप्लॉइड स्टेज में होता है, आप खोल के लाइफ साइकिल देख सकते हो, तो हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल बोलते हैं। उनके zygote के साथ क्या होता है, कल भी बताया था, उनमें zygote undergo meiosis, zygote undergo meiosis. जब zygote में मियोसिस होती है बेटा, such meiosis Such meiosis is known as zygotic meiosis. और मियोसिस होकर के क्या बनाता है? एंड फॉर्म हैप्लॉइड बॉडी। और फिर बेटा यही हैप्लॉइड बॉडी ग्रो करके पूरा का पूरा एल्गी बना सकती है। जैसे ये रहा zygote, ठीक है, मान लो ये एल्गी का zygote है बेटा, ये zygote, zygote कैसा बॉडी होता है बेटा? डिप्लॉइड बॉडी होता है। इसमें क्या होती है बेटा? मियोसिस होती है। मियोसिस होने के बाद बनती है हैप्लॉइड बॉडी, और यही हैप्लॉइड बॉडी जो भी बनेगी वो पूरा का पूरा एल्गी का बॉडी बना सकती है। ठीक है, ये लिखा हुआ है NCERT में। और क्या लिखा हुआ है? ये एक वाइटल लिंक है। अच्छा याद रखना, इवेंट पूछा जाए तो वो fertilization is the vital event. अगर लिंक पूछा जाए मतलब कड़ी, जोड़ने की कड़ी, so it is a vital link. किसके किसके बीच में वाइटल लिंक है बेटा? Why zygote is said to be the vital link? Vital link किसके किसके बीच में है? दो सक्सेसिव जनरेशन है बेटा। आप किससे बने हो बेटा? आप भी एक zygote से ही बने हो। वो zygote कहाँ से आया है? मम्मी पापा के गैमीट के फ्यूजन से आया है, पेरेंट के गैमीट के फ्यूजन से आया है। So vital link between two successive generation. और अगर ये ना बने बेटा तो कंटिन्यूटी कैसे मेंटेन होगी? तो ये क्या इंश्योर करता है? It ensures continuity of generation. ऐसे लिख लो, continuity of species from generation to generation. एक और NCERT में बेटा लाइन है, वो खत्म करेंगे, ये zygote खत्म। ठीक है, कोई भी सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग Organism हो, चाहे हम क्यों ना हो, फॉर एग्जाम्पल ह्यूमंस, हम एक मल्टी सेलुलर Organism है, है ना। ह्यूमंस कैसा Organism है बेटा? Multi cellular Organism. ये भी किससे बना है? Are formed from single celled zygote. इतने बड़े जो हम बने हैं ना बेटा, ये zygote से ही बने हैं। वो zygote एक सेल का था, उस सेल में मल्टीपल सेल डिवीजन हुआ है, ठीक है, और उस सेल डिवीजन के रिजल्ट है बेटा इतने लंबे चौड़े हट्टे कट्टे humans, the most advance social animal. ठीक है, तो कोई भी सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग Organism हो, zygote बनता है, फिर वही आगे जाकर के डेवलप करता है, साइकिल को कंटिन्यू करता है, स्पीशीज को, अ, continuity generation to generation maintain करता है। ठीक है, तो ये सारी बातें हैं हमारे zygote की। और NCERT पढ़ते हैं, इसको खत्म करते हैं। तो देखो क्या क्या लिखा हुआ है।
Formation of diploid zygote is universal, सारे के सारे सेक्सुअल रिप्रोड्यूसिंग Organism में। अगर कोई Organism एक्सटर्नल Fertilization शो करता है तो बेटा zygote कहां पर बनेगा? एक्सटर्नल मीडियम में, आउटसाइड द बॉडी, ठीक है। अगर कोई Organism इंटरनल Fertilization शो करता है तो zygote कहां बनेगा? Inside the body, well understood, ठीक है। बाकी का जो डेवलपमेंट होता है zygote का बेटा किस पे डिपेंड करता है? किस प्रकार का लाइफ साइकिल है Organism का और किस तरीके के सॉरी इन्वायरमेंट में वो रह रहा है, ठीक है। In organisms belonging to fungi and algae, zygote develops a thick wall, ठीक है, जो उसको डेसिकेशन और डैमेज से बचाता है during unfavourable condition. It undergoes a period of rest, एक रेस्टिंग स्टेज में चला जाता है before germination. In organisms with haplontic life cycle, जो आपने क्लास 11 में पढ़ी हुई है, देखो NCERT भी लिखती है ना, zygote divides by meiosis to form haploid spores, और फिर यही स्पोर्स जर्मिनेट करके पूरा का पूरा एल्गी की बॉडी बना सकते हैं। Consult your class 11th की book and find out what the kind of development takes place in the zygote in organism with diplo and haplodiplontic life cycle. ठीक है, तो ये आपको रिवाइज करने के लिए बताया जा रहा है कि what will happen with diplontic. Diplontic में बेटा मैं आपको बता देती हूँ आपको किसका किसका देखना है। डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल में आपको देखना है जिम्नो का और एंजियोस्पर्म का, ठीक है। एंजियोस्पर्म का तो मैं ही पढ़ा दूंगी नेक्स्ट चैप्टर में कि क्या होगा zygote के साथ, ठीक है। जैसे एल्गी में पढ़ा ना कि zygote तुरंत से मियोसिस कर लेता है, है ना, और फटाफट से स्पोर बना लेता है, ये सिर्फ हैप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल के लिए है, ठीक है। हैप्लोडिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल में फटाक से मियोसिस नहीं होती, वो माइटोसिस करके एम्ब्रियो बनाता है, ठीक है। मैंने बता दिया वैसे, तुम लोग चेक भी कर लेना, ठीक है। ब्रायो टेरिडो, ठीक है, तो आप रिवाइज कर लेना, हमारे NCERT ने ये सारा बताया हुआ है। उसके बाद देखो ये वाइटल लिंक है जो इंश्योर करता है continuity of species between organism of one generation और आगे आने वाली जनरेशन में। एवरी सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग Organism, चाहे हम भी हो, हमने भी अपनी लाइफ कहां से शुरुआत की थी? एक सिंगल सेल zygote से, ठीक है। लास्ट जो हमारा बचता है बच्चों, that is embryogenesis, that is embryogenesis. तो व्हाट इज Embryogenesis? जेनेसिस का मतलब क्या होता है बेटा? फॉर्मेशन। और एम्ब्रियो वर्ड लगा हुआ है, दैट मींस एम्ब्रियो वर्ड लगा हो तो इसको डिफाइन कैसे करोगे? Formation of embryo, formation of embryo, ठीक है। किससे बनता है बेटा? एक zygote है। zygote आपको पता है डिप्लॉयड होता है, है ना। इसी zygote से क्या बनता है? एम्ब्रियो।
ठीक है, सिर्फ एल्गी में बेटा ये zygote मियोसिस करके स्पोर बना लेता है। एल्गी को हटा दो तो जितने भी सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग Organism हैं उनमें zygote क्या करता है बेटा, माइटोसिस करता है और माइटोसिस करके एम्ब्रियो बनाता है। तो सोचो मैम ने आपको बताया था ना कि माइटोसिस तो नंबर सब कुछ सेम रहता है, तो अगर ये टू एन है तो बेटा ये भी कितना होगा, टू एन। और इसी एम्ब्रियो के बनने को क्या कहा जाता है बेटा, Embryogenesis. क्या कहते हैं हम, Embryogenesis. ठीक है, और आपको पता है माइटोसिस क्या है बेटा, एक तरीके का सेल डिवीजन है। जैसे हम हैं, हम, हम भी बेटा बने हैं zygote से, zygote ने डिवाइड किया, एम्ब्रियो बनाया। फिर आप पढ़ोगे ह्यूमन reproduction में कि एम्ब्रियो कैसे कैसे डेवलप करता है। बेटा फीटस होता है ना, फीटस का आपने देखा होगा, फीटस डेवलप करता है तो एक बच्चे का आंख, नाक, हाथ, पैर धीरे धीरे बनना शुरू होता है, फिर बेबी और डेवलप होता है, ठीक है, और नाइन मंथ्स के बाद वो बाहर आता है। तो वो सारा का सारा क्या हो रहा है बेटा, अंदर डिवीजन हो रहा है। ठीक है, पहले तो एम्ब्रियो था, फिर एम्ब्रियो से जब बच्चा बनना शुरू होता है बेटा, तो वैसे तो सारे सेल्स हैं, बहुत बड़ी सारी सेल्स बन रही है, एक zygote ने डिवाइड किया, ठीक है, बड़ी सारी सेल्स बन, बन रही हैं। बाद में क्या करते हैं, सेल्स को ना काम देना शुरू कर देते हैं। अच्छा तुम हार्ट वाला काम करोगे, तुम नर्व सेल्स वाला काम करोगे, तुम दिमाग वाले सेल्स का काम करोगे, तुम हाथ वाले सेल्स हो, तुम पैर वाले सेल्स हो, तुम मसल सेल्स हो। तो ये क्या कर रहे हैं, ये स्पेशलाइज करवाया जा रहा है, एक सेल को स्पेशलाइज कर रहे हैं कि उसको आगे जाकर के एक स्पेसिफिक फंक्शन परफॉर्म करना है। जिससे आप बेटा आप आगे जाकर के अगर पढ़ाई करोगे, ठीक है, पढ़, पढ़, पढ़ाई करोगे नहीं, पढ़ाई ही करोगे, ठीक है, cuet का पेपर दोगे, कुछ हो सकता है आप में से कोई नीट का पेपर दे, तो आप शुरू शुरू में जब बीएससी करोगे cuet देने के बाद, तो उस शुरुआत में आपको सारा सब्जेक्ट पढ़ाया जाएगा। उसके बाद लास्ट ईयर में आपको बोलेगा एक सब्जेक्ट चुनो, तो दैट मीन्स आपको बोलेगा स्पेशलाइज करो। फिर आप एमएससी दोगे, उसमें भी किसी एक टॉपिक में आप स्पेशलाइजेशन करोगे, मास्टर डिग्री हासिल करोगे, है ना। एमबीबीएस में तो यही होता है बेटा, एमबीबीएस में आपको शुरू में सारा सारा पढ़ाया जाएगा, ठीक है। अब किसी को है बेटा पढ़ तो सारा एमबीबीएस का लिया, अब आपको है कि सर्जन बनना है, तो आप सर्जरी वाला फील्ड चुनोगे साढ़े पांच साल के बाद जब पीजी का पेपर दोगे। तो ये क्या कराया जा रहा है बेटा, ये स्पेशलाइजेशन कराई जा रही है। तो सिमिलरली जब माइटोसिस हो गया एम्ब्रियो में और सेल्स बन गई, तो उसके बाद सेल डिफरेंशिएशन होती है, ठीक है। सेल डिफरेंशिएशन का मतलब क्या है, सेल को स्पेशलाइज किया जा रहा है कि आगे जाकर के वो स्पेसिफिक फंक्शन परफॉर्म कर सके। तो इसी तरीके से एम्ब्रियो में जब स्पेसिफिक फंक्शंस डिफरेंशिएशन कराओगे तो पूरा का पूरा Organism के डिफरेंट पार्ट्स बन जाते हैं और उसके बाद तुम्हारा, अ, साइकिल खत्म हो जाता है, ठीक है। समझ में आया यहाँ तक? ओके, सारा पढ़ लिया है, लिख लेते हैं बेटा। तो क्या लिखोगे, ये एम्ब्रियो कैसे बन रहा है, तो आपको पता चल चुका है एम्ब्रियो बन रहा है फ्रॉम zygote.
ठीक है, zygote क्या कर रहा है बेटा? Zygote undergo, undergo repeated division बेटा, अंडरगो रिपीटेड डिवीजन। कौन सी डिवीजन है बेटा? माइटोसिस। क्या बनाने के लिए रिपीटेड डिवीजन कर रहा है? एम्ब्रियो। इसी process को हम Embryogenesis करते हैं। अब zygote बेटा सिंगल सेल था, बट ये एम्ब्रियो कैसा होगा? Multi cellular stage. Embryo is the multi cellular stage, multi cellular stage, ठीक है। उसके बाद क्या होगा बेटा? Cell differentiation, cell differentiation will result in specialization of the cells. जो भी सेल्स बन रहे हैं बेटा, उनमें जब सेल डिफरेंशिएशन होगी तो that will result in specialization of cell. ये स्पेशलाइजेशन ऑफ सेल क्यों हो रही है? So that cells are able to perform specific function, to perform, to perform specific functions. Cell differentiation के बाद क्या होगा बेटा? After cell differentiation, after cell differentiation, this results in, this results in formation of internal and external structure. और इस process को क्या कहते हैं? This process is known as morphogenesis. Morphogenesis. Genesis का मतलब बेटा बनना, मॉर्फो मतलब फॉर्म्स, डिफरेंट फॉर्म्स का बनना। जैसे फॉर एग्जाम्पल हमारा एग्जाम्पल ले लो, हम तो एक छोटे से zygote हैं, ठीक है, हम एक छोटे से zygote है बेटा। इस zygote क्या करेगा? मदर बॉडी के अंदर डिवाइड करेगा। डिवाइड करके क्या बनाता है बेटा? कुछ और ग्रुप ऑफ सेल्स होते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं? एम्ब्रियो। अब बेटा ये एम्ब्रियो धीरे धीरे क्या करेगा? डिफ्रेंसिएशन में जाएगा, ठीक है, सेल डिफ्रेंसिएशन में। अच्छा, इलेवेंथ क्लास से पढ़ा होगा सेल डिफ्रेंसिएशन, अम, पढ़ा है, याद है? नहीं पढ़ा तो सुन लो। कब हम बोलते हैं कि एक सेल डिफ्रेंशिएट कर गया है? देखो, एक सेल का काम होता है बेटा डिवाइड करना, ठीक है। जब तक वो डिवाइड करे, जैसे एक सेल दो सेल में कन्वर्ट हो गया, फिर ये एक सेल दो सेल में कन्वर्ट हो गया, तो इस process को हम क्या बोलते हैं? डिवीजन, ठीक है। जब तक डिवाइड कर रहा है सेल डिवीजन चल रही है। मान लो ये सेल अब डिवाइड नहीं कर रहा, do not divide, तो क्या कर रहा है बेटा? ये डिफ्रेंशिएट हो रहा है, it is differentiating.
क्यों डिफरेंशिएट हो रहा है? To perform specific function, to perform specific function. अगर मैं आपको थोड़ा सा इलेवेंथ क्लास से रिलेट कराऊं बेटा, ये वैसे आपने एनाटॉमी ऑफ chapter में पढ़ा होगा और आपको थोड़ा बहुत सेल साइकिल में भी पढ़ाया गया होगा। मान लो ये एक सेल है, है ना, सेल साइकिल याद करो, एक होती है स्टेज जी वन, एक होता है एस, एक होता है जी टू और एक होता है एम, है ना। अगर एक सेल को डिवाइड नहीं कर रहा, जब तक डिवाइड कर रहा है वो इस सेल साइकिल में रहेगा। जब एक सेल को डिवाइड नहीं करना होता है बेटा, तो वो जी वन से भाग करके चला जाता है जी नॉट स्टेज में, और जी नॉट स्टेज में जाकर के वो क्या करता है, differentiation. That means it is not dividing, बस वो अपने आप को स्पेशलाइज कर रहा है। मान लो एक हार्ट की सेल है, हार्ट की सेल अब डिवाइड नहीं करना चाहती, उसको हार्ट सेल बनना है, उसको, अ, अपना हार्ट वाली सेल का काम करना है। मान लो कोई एक नर्व सेल है, एक सेल है, अब वो नहीं चाह रही डिवाइड करना क्योंकि उसको डिफ्रेंशिएट होना, उसको नर्व की सेल बनना है, उसको नर्व सिग्नल कंडक्ट करना है, तो वो अपना काम करना चाह रही है, वो अब डिवाइड नहीं करना चाह रही। इस process को हम बोलते हैं डिफ्रेंशिएशन। तो एम्ब्रियो की जो सेल्स है वो भी एक टाइम के बाद सेल डिफ्रेंशिएट करने लगती हैं, तभी तो बेटा धीरे धीरे हमारे हाथ पैर ये बाहर के एक्सटर्नल स्ट्रक्चर्स बनते हैं, आईलिड्स बनती हैं, आँखें बनती हैं, आईब्रोज बनती हैं, ठीक है, नाक कान जो भी, ये सारे एक्सटर्नल स्ट्रक्चर बनता है। और फिर इंटरनल ऑर्गन्स का भी तो डेवलपमेंट होता है, ठीक है, ये सेल डिफरेंशिएशन के बाद ही होता है। और अंदर और बाहर के स्ट्रक्चर्स बनने वाले process को हम बोलते हैं मॉर्फोजेनेसिस। अच्छा, हमारे अंदर बेटा प्लांट्स में भी आप स्पेसिफिकली, स्पेसिफिकली बात करोगे, एम्ब्रियो जब डेवलप हो रहा होता है, खाना पीना तो चाहिए ना बेटा, बच्चा कैसे डेवलप होगा, ऑफस्प्रिंग कैसे डेवलप होंगी, खाना पीना तो चाहिए। अब ह्यूमंस में कैसे जाता है खाना पीना, वो तो आप ह्यूमंस वाले पढ़ोगे, ठीक है। प्लांट्स में एम्ब्रियो को जो पोषण प्रोवाइड करता है उनके डेवलपमेंट के लिए, that is endosperm, ठीक है, that is endosperm. तो ये बात लिख लेते हैं, embryo gets nourishment, gets nourishment, I guess tenth में पढ़ा होगा, gets nourishment from tissue of endosperm. नहीं पढ़ा है, don't worry, endosperm का बनना, ठीक है, नेक्स्ट chapter में दिया हुआ। अभी बस इतना समझना बेटा, एंडोस्पर्म एक फूड स्टोरिंग टिश्यू होता है और यही टिश्यू एम्ब्रियो को खाना प्रोवाइड करता है, जैसे एम्ब्रियो डेवलप हो करके आगे जाकर के पूरा का पूरा Organisms का बॉडी बनाने में हेल्प कर सके, ठीक है। तो ये सिलसिला है पूरा का पूरा Embryogenesis का। आओ रीडिंग लगा लेते हैं बेटा, ठीक है, Embryogenesis का। यस, तो Embryogenesis क्या है? Embryogenesis है process of development of embryo. किससे बन रहा है बेटा? zygote से, ठीक है। Embryogenesis के दौरान zygote अंडरगो सेल डिवीजन, ठीक है। कौन सी सेल डिवीजन पहले ही बता दी मैम ने, माइटोसिस। सेल डिवीजन के साथ साथ ये और क्या कर रहा है? Cell differentiation.
जो सेल डिवीजन होता है that increases the number of cells in the developing embryo, इसलिए एम्ब्रियो बन जाता है मल्टी सेलुलर वाला स्टेज। और सेल डिफरेंशिएशन किसमें हेल्प करता है? कुछ ग्रुप ऑफ सेल्स को जो मॉडिफाई कर जाएं, स्पेशलाइज हो जाएं टू परफॉर्म स्पेसिफिक फंक्शंस, ठीक है। Next, you have studied about the process of cell division differentiation in the previous classes, मतलब इलेवेंथ की बात कर रहे हैं, जो आपको मैं थोड़ा सा ब्रीफ दिया है। एक और बात मैंने आपको बताई थी बेटा, वो भी लिख लिखते हैं। क्या बताई थी मैंने यहाँ पर, ठीक है, एक नोट पॉइंट डालोगे अपने नोट में और लिखोगे कि जितने भी सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग Organism है, एल्गी को छोड़ दो, एल्गी में Embryogenesis नहीं होता, नहीं तो सारे प्लांट्स में Embryogenesis दिखाई देगा, ठीक है, एक्सेप्ट एल्गी, क्योंकि एल्गी में तो zygote मियोसिस कर जाता है ना डायरेक्टली बेटा। Except algae, all plants, all plants show embryogenesis, all plants show embryogenesis. Clear? Okay, आज पढ़ते हैं बेटा। अब नेक्स्ट एक और पैराग्राफ है, क्या लिखा हुआ है देखो, in flowering plants zygote is formed inside the ovule, ठीक है। After fertilization sepals, petals and stamens of the flower wither, मतलब झड़ जाते हैं, गिर जाते हैं, ठीक है। फ्लावर में आपने देखा होगा बहुत खूबसूरत पेटल्स होती हैं बेटा, एक ग्रीन कलर का सेपल होता है, उसकी डंडी होती है, ठीक है, अंदर पॉलिर एंड्रोशियम और गाइनोशियम, इलेवेंथ क्लास के मॉर्फोलॉजी में पढ़ा है, जिन्होंने नहीं पढ़ा टेंशन मुक्त हो जाओ, नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ोगे, नेक्स्ट लेक्चर में ही पढ़ाने वाली हूँ। तो Fertilization जैसे होगी ना बेटा, zygote वगैरह बन गया तो ये सारे गिर जाते हैं, ठीक है। फिर NCERT क्या पूछती है, can you name a plant in which sepals remain attached? बिल्कुल इलेवेंथ क्लास की मॉर्फोलॉजी में पढ़ा होगा आपने। बैगन देखा है ना बेटा, बैगन के ऊपर ग्रीन डंडी लगी रहती है। टमाटर, टमाटर जो घर में लाते हो उसमें भी ग्रीन कलर का चिपका रहता है ना, उसको हम निकालते हैं तो सेपल्स ही तो हैं, ठीक है। मिर्ची, मिर्ची में भी निकालते हो ना डंडी ग्रीन कलर की, सेपल्स ही तो हैं। तो सेपल्स किसी किसी में लगे रह जाते हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि सारे प्लांट्स में झड़ जाता है। ब्रिंजल लिख लो, ब्रिंजल इज दी एग्जाम्पल जो NCERT आपसे पूछ रही है। The pistil however remains attached to the plant. क्यों बेटा, पिस्टल क्या है? पिस्टल मैंने आपको कल पढ़ाया था ना, ये है बेसिक यूनिट ऑफ गाइनोशियम, ये स्टिग्मा, ये स्टाइल, ये ओवरी, ठीक है। तो सब कुछ झड़ जाता है सिर्फ इसको छोड़ के। क्यों? क्योंकि बेटा यही ओवरी तो आगे जाकर के फल बनाएगी जो आप खाओगे, मस्त मस्त कर, है ना, अच्छा अच्छा स्वाद वाला, ठीक है, इसलिए ये लगा रह जाता है, because ovary has to be converted into the fruit. और इसी के अंदर बेटा क्या लगे होते हैं, ओव्यूल्स, ठीक है, और यही ओव्यूल्स आगे जाकर के किसमें कन्वर्ट होते हैं, बीज में, ठीक है। तो ये लगे रहेंगे, बाकी सारे फ्लावर के पार्ट झड़ जाते हैं।
देखो zygote डेवलप कर जाता है एम्ब्रियो में Post Fertilisation के बाद, ओव्यूल्स डेवलप कर जाते हैं सीड्स में Post Fertilisation के बाद, ओवरी डेवलप कर जाता है फ्रूट में Fertilization के बाद, और डेवलप करता है थिक वॉल जिसको फ्रूट की वॉल बोलते हैं, जिसको हम पेरिकार्प कहते हैं, जिसका काम होता है प्रोटेक्टिव। ठीक है, कोई भी बेटा कवच है, कोई भी वॉल है तो वो प्रोटेक्शन का ही काम करती है। ये सब पढ़ोगे नेक्स्ट लेक्चर में, मतलब नेक्स्ट चैप्टर में डिटेल में। ठीक है, आफ्टर डिस्पर्सल, ठीक है, सीड्स, सीड्स बनती क्यों है बेटा? डिस्पर्स होने के लिए, झड़ने के लिए, और फिर वही सीड्स जब सॉइल में गिरती हैं तो पूरा का पूरा नया प्लांट बनता है। ठीक है, तो दिस इज हाउ जो लाइफ साइकिल है वो चलती रहती है और स्पीशीज की कंटिन्यूटी बरकरार है। तो दिस एंड्स दिस चैप्टर। ये बहुत बेसिक चैप्टर है, इसका बड़ा भाई आने वाला है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन फ्लावरिंग प्लांट्स, लेकिन उस चैप्टर में बेटा हम सिर्फ फ्लावरिंग प्लांट जिसको एंजियोस्पर्म बोलते हैं उनमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होता है वो पढ़ने वाले हैं। तो आप देखना आपकी नॉलेज बिल्कुल वेस्ट नहीं जाने वाली, नॉलेज कभी वेस्ट नहीं जाती है ना। यस, तो मेरे साथ एग्री करोगे जब आप वो चैप्टर डिटेल में पढ़ोगे। And yes, that's all for this chapter. मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में फुल जोश के साथ। पढ़ाई करके आना, रिविजन करके आना एंड प्रैक्टिस शीट जरूर सॉल्व करना बच्चा जो आपको मिलेगी। एंड तब तक के लिए bye bye and take care everyone, bye bye.